व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल है? मेरा नाम है Raza khan, आप देख रहे हैं TECH BOX। तो आज के video में हम बात करने वाले हैं under 30000 में टॉप 5 फोन दोस्तों, जो आपकी नीड को फुलफिल कर सके। मेरे अच्छे बोलने से नहीं होता कि ये पर्टिकुलर फोन अच्छा है, ऐसा नहीं होता दोस्तों, क्योंकि आपकी नीड कैमरा भी हो सकता है, गेमिंग भी हो सकता है, परफॉर्मेंस भी हो सकता है और बड़ी बैटरी भी हो सकता है। और बड़ी बैटरी की बात करें दोस्तों तो एक फ़ोन मैं एक्स्ट्रा भी बता देता हूँ, अगर आपको बड़ी बैटरी वाला फ़ोन चाहिए तो Samsung Galaxy M fifty one आंख बंद करके ले लीजिए, अच्छी परफॉर्मेंस के साथ दोस्तों आपको सात हज़ार मिली एम्पियर आवर की बैटरी है तो वो ले सकते हैं। तो चलिए video शुरू करते हैं। तो दोस्तों पांचवें नंबर पे जो फोन है वो उन लोगों के लिए है जिनको एक कॉम्पैक्ट फोन चाहिए, सस्ता सा 5g phone चाहिए, मतलब बीस बाईस हजार तक का, पच्चीस छब्बीस हजार रुपए नहीं दे सकते तो वो ले सकते हैं दोस्तों वन प्लस नॉर्ड सी ई। ये जो है फोन दोस्तों बाईस हजार नौ सौ निन्यानवे और इक्कीस हजार नौ सौ निन्यानवे हर जगह अलग अलग प्राइस है, लेकिन इसी प्राइस सेगमेंट में आता है। छह एक सौ अट्ठाईस का वेरिएंट है दोस्तों। इसमें बात करते हैं इस फोन में खास क्या है, तो सबसे पहले वन प्लस की ब्रांडिंग जो दोस्तों अपने आप में एक जबरदस्त और ऑक्सीजन ओएस के साथ ही आता है। दूसरी चीज दोस्तों देखने में ट्रिपल रियर कैमरा के साथ आता है दोस्तों, प्लास्टिक बॉडी आती है, लेकिन दोस्तों फ्रंट में पंच होल डिस्प्ले के साथ ही आता है। बात करते हैं दोस्तों इसके प्रोसेसर के, स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी जी वाला दोस्तों इसमें 5g प्रोसेसर दिया गया है जो काफी अमेजिंग है। बात करते हैं दोस्तों इसका कैमरा की, चौसठ आठ दो मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा दिया गया है और सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। बात करते हैं इसके डिस्प्ले की दोस्तों, तो 6.43 इंच का दोस्तों इसमें एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है, लेकिन 90 हर्ट्ज का यहाँ पर डिस्प्ले है। बात करते हैं दोस्तों बैटरी के, पैंतालीस सौ मिली एम्पियर आवर की बैटरी और 30 वाट का फास्ट चार्जिंग यहाँ पर देखने को मिलता है। तो दोस्तों अगर बाईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में अगर आपको ये फोन लेना है, एक कॉम्पैक्ट फोन लेना है, छोटा सा फोन लेना है दोस्तों, तो ये फोन ले सकते हैं, बेस्ट रहेगा दोस्तों। 5g phone भी आपको मिलेगा, वन प्लस भी मिलेगा और ऑक्सीजन ओएस के साथ मिलेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ एक कमी जो मुझे लगी, इनका जो सिग्नेचर दोस्तों इनका टेक्टाइल बटन था, जिसके वजह से दोस्तों आईफोन में जैसे साइलेंट हो जाता था उसी तरह का इसमें बटन था जो वन प्लस नॉर्ड में था, लेकिन इसमें नहीं है। तो इस तरह का कुछ मामला चल रहा है। अगर आप लेना चाहते हैं तो ये वैल्यू फॉर मनी है और बीस बाईस हजार में वन ऑफ द बेस्ट है, दूसरे किसी फोन पे आप मत जाइए। अब बात करते हैं दोस्तों चौथे और तीसरे नंबर पे दो फोन आता है जो दोस्तों आपको कैमरा सेंट्रिक फोन देगा। अगर कैमरा सेंट्रिक फोन में अगर आप चाह रहे गेमिंग वगैरह नहीं करते, सिर्फ आपको कैमरे से मतलब है और दोस्तों 5g चाहिए, तो ये दो फोन में से एक फोन आप ले सकते हैं। पहला जो है दोस्तों वीवो वी ट्वेंटी प्रो, ये जो फोन है दोस्तों काफी अमेजिंग है, आप देखने में भी काफी जबरदस्त लगता है। यहाँ पर दोस्तों वीवो ट्रिपल रियर कैमरा दिया है जो देखने में काफी अमेजिंग लगता है। बात करते हैं दोस्तों वाटर ड्रॉप डिस्प्ले के साथ आता है, लेकिन इसका ड्रॉप काफी बड़ा है, क्योंकि दोस्तों काफी बड़ा मतलब हिसाब से है दोस्तों, क्योंकि उसमें डुअल सेंसर दिया गया है। बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन के, स्नैपड्रैगन सेवन सिक्सटी फाइव जी वाला दोस्तों इसमें प्रोसेसर देखने को मिलता है, ये एक 5g प्रोसेसर है। यहाँ पर दोस्तों 60 हर्ट्ज का इसका पैनल दिया गया है, एमोलेड डिस्प्ले है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं इसके डिस्प्ले की तो काफी जबरदस्त और पीक ब्राइटनेस काफी मस्त है। करते हैं दोस्तों कैमरा की, चौसठ आठ दो मेगापिक्सल का रियर कैमरा और चौवालीस प्लस आठ का सेल्फी कैमरा दिया गया है। यहाँ पर दोस्तों चौवालीस प्लस आठ का जो आठ मेगापिक्सल का सेंसर है वो अल्ट्रा वाइड सेंसर है, जिससे आप अल्ट्रा वाइड दोस्तों फोटोज वगैरह वीडियोस वगैरह निकाल सकते हैं। तो इस तरह का कुछ मामला यहाँ पर बनता है।
बात करते हैं दोस्तों चार हज़ार मिली एम्पेयर की बैटरी, तीस वाट का फास्ट चार्जिंग और यूएसबी टाइप सी के साथ ये फोन आता है। ग्लास बिल्ड देखने को मिलता है दोस्तों, काफी जबरदस्त और खूबसूरत सा ये फोन है। अगर आपको कैमरा सेंट्रिक फोन चाहिए तो इसे आप ले सकते हैं। ये दोस्तों आठ एक सौ अट्ठाईस जीबी से शुरू होता है, जो काफी अमेजिंग है। तो इस प्राइस रेंज में उनतीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए में दोस्तों ये वैल्यू फॉर मनी आपको प्रोवाइड करता है। अब बात करते हैं दोस्तों तीसरे नंबर पे जो फोन है वो वन प्लस नॉर्ड आता है दोस्तों। ये अगस्त 2020 में लॉन्च हुआ है दोस्तों, लेकिन अभी भी ये एक साल नहीं हुआ है, तो इसे फोन को ले सकते हैं। बाकी बहुत सारे फोन थे दोस्तों, लेकिन ओल्ड फोन था इसलिए मैं नहीं लिया, क्योंकि दोस्तों सिक्योरिटी पैच लेवल का वहां पर प्रॉब्लम होता है, तो इस वजह से पुराना फोन मैं रिकमेंड नहीं करता हूं। तो दोस्तों बात करते हैं वन प्लस नॉर्ड का। तो दोस्तों डिजाइन जो है इसका काफी जबरदस्त है, क्वाड सेंसर कैमरा के साथ आता है दोस्तों। यहाँ पर अब बात करते हैं डुअल पंच होल डिस्प्ले के साथ आता है, जिसमें दोस्तों डुअल में दो कैमरा दिया गया है। बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले इसके डिस्प्ले की 6.44 इंच का दोस्तों इसमें एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है, जो 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले है, जो काफी अमेजिंग दोस्तों इस फोन को बनाता है। बात करते हैं छह एक सौ अट्ठाईस का आता है, लेकिन दोस्तों छह एक सौ अट्ठाईस का मिलता नहीं है, तो आठ एक सौ अट्ठाईस का आप ले सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों इसके कैमरा की, 48 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल, 5 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का रियर कैमरा देखने को मिलता है। बत्तीस प्लस आठ का दोस्तों सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है, तो सेल्फी कैमरा इसका काफी क्लियर है दोस्तों। बात करते हैं बैटरी की, इकतालीस सौ पंद्रह मिली एम्पेयर आवर की बैटरी और पचास वाट का फास्ट चार्जिंग यहाँ पर देखने को मिलता है, तो काफी अमेजिंग दोस्तों इस फोन को बनाता है वन प्लस नॉर्ड। तो दोस्तों यही दो फोन हुए वीवो वी ट्वेंटी प्रो और दोस्तों वन प्लस नॉर्ड। ये दो फोन दोस्तों कैमरा सेंट्रिक फोन है इस प्राइस रेंज में जो आप ले सकते हैं। अगर दोस्तों आपको रिफ्रेश रेट के साथ चाहिए अच्छा दोस्तों कैमरा तो आप वन प्लस नॉर्ड ले सकते हैं, वरना दोस्तों Vivo V twenty pro best value for money है। बात करते हैं दोस्तों गेमिंग फोन अगर आपको लेना है दोस्तों अंडर थर्टी थाउजेंड में, तो एक ही फोन है दोस्तों जो बेस्ट गेमिंग फोन और डुअल चिप के साथ आता है। बात करते हैं आईकू सेवन। ये जो फोन है दोस्तों डुअल चिप इंजन के साथ आता है, स्नैपड्रैगन 870 का दोस्तों इसमें प्रोसेसर देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर डुअल चिप दिया गया है, जिसके वजह से गेमिंग काफी जबरदस्त और दोस्तों लिक्विड कूलिंग वगैरह कार्बन ऑप्टिक दिया गया है, जिसके वजह से फोन हीट नहीं होता है। बात करते हैं दोस्तों छह जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी इंटरनल मेमोरी से ये शुरू होता है। तीस हज़ार तक का दोस्तों ये फोन आ जाता है ऑफर वगैरह में। वैसे इसका इकतीस हज़ार प्राइस रहता है, लेकिन दोस्तों गेमिंग अगर आपको करना है तो तीस हज़ार तक का बढ़ जाइए तो आपको बेस्ट गेमिंग मिलेगा। बात करते हैं दोस्तों इसमें क्या क्या है, तो सबसे पहले बात करते हैं प्रोसेसर मैंने बता दिया। तो बात करते हैं दोस्तों डिस्प्ले के सिक्स पॉइंट सिक्स टू इंच का दोस्तों सुपर एमोलेड डिस्प्ले दिया गया जो वन ट्वेंटी हर्ट्ज का है दोस्तों। बात करते हैं कैमरा के अड़तालीस तेरह दो मेगापिक्सल का रियर कैमरा, सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, चौवालीस सौ मिली एम्पेयर आवर की बैटरी, यूएसबी टाइप सी और फास्ट चार्जिंग के साथ आता है। तो दोस्तों ये भी फोन आप कंसीडर कर सकते हैं और देखने में भी काफी जबरदस्त लगता है। तो दोस्तों ये फोन आप ले सकते हैं बेस्ट गेमिंग के लिए, ये वन ऑफ द best है, इसलिए ये दोस्तों नंबर टू पे आता है। अब बात करते हैं दोस्तों आपको एक ऑलराउंडर फोन चाहिए और दोस्तों सब कुछ आप करते हैं, मतलब गेमिंग भी करते हैं, कैमरा भी चाहिए और बेस्ट परफॉर्मेंस भी चाहिए और बड़ी बैटरी भी चाहिए, तो दोस्तों नंबर वन पे जो फोन है आप ले सकते हैं रियलमी एक्स सेवन मैक्स। ये जो फोन है दोस्तों अभी अभी लॉन्च हुआ, आपको पता ही है दोस्तों, ट्रिपल रियर कैमरा के साथ आता है दोस्तों।
पंच होल डिस्प्ले के साथ आता है, लेकिन देखने में काफी अमेजिंग और काफी खूबसूरत सा ये फोन है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके डिस्प्ले की। 6.4 इंच का दोस्तों सुपर एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है जो दोस्तों 120 हर्ट्ज का है। बात करते हैं दोस्तों इसके कैमरे की, तो चौसठ आठ दो मेगापिक्सल का रियर कैमरा, सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आता है दोस्तों। इसमें पैंतालीस सौ मिली एम्पियर आवर की बैटरी, पैंसठ वाट का फास्ट चार्जिंग और यूएसबी टाइप सी के साथ आता है। बात करते हैं दोस्तों इसके प्रोसेसर की, डायमेंसिटी 1200 वाला इसमें प्रोसेसर देखने को मिलता है। छह जीबी रैम, एक सौ अट्ठाईस जीबी इंटरनल मेमोरी से ये शुरू होता है दोस्तों। और इसकी जो प्राइस है छब्बीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में दोस्तों ये वैल्यू फॉर मनी आपको प्रोवाइड करता है। तो दोस्तों ऑलराउंडर फोन अगर बोला जाए तो ये फोन है। तो दोस्तों यही पांच फोन हुए जो दोस्तों अंडर 30000 में वन ऑफ द बेस्ट है। अगर आपको कैमरा सेंट्रिक फोन चाहिए तो वीवो वी ट्वेंटी प्रो या वन प्लस नॉर्ड आप ले सकते हैं दोस्तों कैमरे के लिए। गेमिंग के लिए चाहिए तो आईकू सेवन ले सकते हैं दोस्तों। ऑलराउंडर फोन चाहिए तो रियलमी एक्स सेवन मैक्स ले सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको एक कॉम्पैक्ट फोन चाहिए, मतलब दोस्तों इक्कीस बाईस हजार में अगर 5g phone चाहिए और वन प्लस की ब्रांडिंग चाहिए तो दोस्तों आप आंख बंद करके ले सकते हैं वन प्लस नॉर्ड सी ई। तो दोस्तों यही पांचों फोन हुए। उम्मीद है दोस्तों आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा आपको कौन से फोन की तरफ जाना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और इस तरह का अमेजिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दीजिए और नीचे वाला वीडियो को जरूर देखिए, वो हमारा tech news रहता है दोस्तों। तो tech news में भी आइए, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हम शेयर करते हैं। तो दोस्तों चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।